हेलो दोस्तों, आप सभी का study with concept channel पर बहुत बहुत स्वागत है। तो अब हम लोग आगे देखेंगे। पिछले वीडियो में हम लोगों ने यहाँ तक देख लिया था और जो भी मेंस के हिसाब से, प्री के हिसाब से हमारे इसमें इम्पॉर्टेंट है, हमने हाईलाइट कर लिया था। ठीक है, तो ऐसे आपको भी हाईलाइट करना है। यदि आप नोट्स बनाएंगे तो और भी बेटर होगा, क्योंकि क्या होता है ना कि नोट्स बनाने में दो बार हम उसको रिपीट कर लेते हैं तो चीज़ें थोड़ी सी याद हो जाती हैं अच्छे तरीके से। तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद ही होगा यदि आप हैंड राइटिंग नोट्स बनाते हैं तो। तो आगे देखते हैं, इसमें यहाँ से देखना था हमें कुदाल और हल। आइए अब हम अपना ध्यान बंगाल की गीली ज़मीनों से हटाकर सूखे अंचलों पर और स्थायी कृषि के क्षेत्र से हटाकर झूम कृषि के क्षेत्र पर केंद्रित करें। तो ये झूम कृषि वाला भी क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है कि झूम कृषि कहते किसे हैं। आप उन परिवर्तनों को देखेंगे जो कृषक अर्थव्यवस्था की सीमाओं के बाहर की ओर विस्तार होने होने से आए, जिससे राजमहल की पहाड़ियों के इलाके में स्थित जंगल और चारागाह उस अर्थव्यवस्था में समा गए। आप यह भी देखेंगे, यानी कुछ नहीं, बस यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं ये भूमिका के तरीके से तैयार की गई है और इसके बारे में नीचे बताया गया है। राजमहल की पहाड़ियों में उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों में बुकानन ने राजमहल की पहाड़ियों का दौरा किया था। उसके वर्णन के अनुसार ये पहाड़ियाँ अवैध लगती हैं। यह एक ऐसा खतरनाक इलाका था जहां बहुत कम यात्री जाने की हिम्मत करते थे। बुकानन जहां कहीं भी गया वहां उसने निवासियों के व्यवहार को शत्रुतापूर्ण पाया। वे लोग कंपनी के अधिकारियों के प्रति आशंकित थे और उनसे बातचीत करने को तैयार नहीं थे। कई उदाहरणों में तो वे अपने घर बार गांव छोड़कर भाग गए थे। तो ये थोड़ा सा नाम ज़रूरी हो जाता है जब आप ऑप्शनल के आंसर राइटिंग करते हैं। तो यहाँ पर जो विद्रोह वगैरह हुए थे वहाँ पर आप इस इस नाम को लेकर के बता सकते हैं कि वहाँ पर जो स्थिति थी ऐसी थी, लोग डरते थे, ठीक है, आशंकित थे अंग्रेज़ों को लेकर के। तो स्थितियाँ आप बता सकते हैं। तो यहाँ से ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने राजमहल की पहाड़ियों के बारे में क्या बताया था। ये पहाड़ी लोग कौन थे, वे बुकानन के दौरे के प्रति इतने आशंकित क्यों थे। बुकानन की पत्रिका में हमें उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों में इन लोगों की जो तरस खाने वाली हालत थी उसकी झलक मिलती है। यानी अंग्रेज़ों के शोषण का आप यहाँ पर एग्जाम्पल दे सकते हैं, बुकानन के द्वारा कहा गया था उन्नीसवीं शताब्दी का। तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल के तौर पर इसको यूज कर सकते हैं कि इनकी हालत बहुत ही ख़राब थी। ठीक है, उन स्थानों के बारे में उसने डायरी लिखी थी जहाँ जहाँ उसने भ्रमण किया था, लोगों से मुलाकात की थी और उनके रीति रिवाज को देखा था। यह पत्रिका हमारे मस्तिष्क में अनेक प्रश्न खड़े करती है, किंतु यह हमेशा हमें उत्तर देने में सहायक नहीं होती। उसकी यह डायरी समय के केवल एक क्षण विशेष के बारे में ही बताती है, लोगों तथा स्थानों के लंबे इतिहास के बारे में नहीं बताती। ऐसे लंबे इतिहास के लिए इतिहासकारों को अन्य रिकॉर्डों की ओर मुड़ना होगा। तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ है नहीं, एक बार आप बस पढ़ के ऐसे ही छोड़ दीजिएगा।
यदि हम अठारहवीं शताब्दी के परवर्ती दशकों के राजस्व अभिलेखों पर दृष्टिपात करें तो हम जान लेंगे कि इन पहाड़ी लोगों को पहाड़ियाँ क्यों कहा जाता था। वे राजमहल की पहाड़ियों के इर्द गिर्द रहा करते थे। वे जंगल के ऊपर से अपनी गुजर बसर करते थे और झूम खेती किया करते थे। वे जंगल के छोटे से हिस्से में झाड़ियों को काटकर और घास फूस को जलाकर जमीन साफ कर लेते थे और राख की पोटास से उपजाऊ बनी जमीन पर ये पहाड़ियाँ लोग अपने खाने के लिए तरह तरह की दालें और ज्वार बाजरा उगा लेते थे। यही है झूम खेती। क्या करते थे, जंगल झाड़ियों को साफ करते थे, उनको जलाते थे और जो राख होता था उसी में ये क्या करते थे, उगाते थे फसल को। ठीक है, और इन्हें पहाड़ी क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये आहा, जो पहाड़ी होता था उसके इर्द गिर्द रहा करते थे, इसलिए इन्हें पहाड़ी कहा जाता था। वे अपनी कुदाल से ज़मीन को थोड़ा खुरच लेते थे। कुछ वर्षों तक उन्हें साफ की गई ज़मीन में खेती करते थे और फिर उसे कुछ वर्षों के लिए परती छोड़कर नए इलाके में चले जाते थे, जिससे कि उस ज़मीन में खोई हुई उर्वरता फिर से उत्पन्न हो जाती थी। ये हो गया आपका, क्योंकि क्या करते थे, कुछ समय के लिए छोड़ते थे, फिर वहाँ पर झाड़ी वगैरह उग जाती थी, फिर वो वापस आते थे, फिर उसको काटते थे, साफ करते थे, इकट्ठा करके जलाते थे और फिर उसमें खेती करते थे। उन जंगलों से पहाड़ियाँ लोग खाने के लिए महुआ के फूल इकट्ठे करते थे, बेचने के लिए रेशम के कोया और राल और काठ कोयला बनाने के लिए लकड़ियाँ इकट्ठी करते थे। पेड़ों के नीचे जो छोटे छोटे पौधे उग आते थे या परती जमीन पर जो घास फूस की हरी चादर से बिछ जाती थी वह पशुओं के लिए चारागाह बन जाती थी। तो उनकी अर्थव्यवस्था के बारे में बताया कि इनकी जो आजीविका थी वो पूरे तरीके से किस पर निर्भर थी, तो संसाधन, जंगली संसाधनों पर। ये सब छोड़ दीजिएगा, ऊपर एक बार देख लेते हैं ये बुकानन वाला। फ्रांसिस बुकानन एक चिकित्सक था। ध्यान रखेंगे, बुकानन एक चिकित्सक था, क्योंकि पेशे से भी स्टेट पीसीएस में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि इसका संबंध किससे था। भारत आया और बंगाल चिकित्सा सेवा में कार्य किया था इसने। कुछ वर्षों तक वह भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली का शल्य चिकित्सक रहा। तो ध्यान देंगे ये किसके समय में डॉक्टर बन के आया था, किसके समय में ये था भारत में, तो लॉर्ड वेलेजली के शासनकाल में ये रहा था। कलकत्ता के अपने प्रवास के दौरान उसने कलकत्ता में एक चिड़ियाघर की स्थापना की। अब ये काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जा रहा है कि वेलेजली के शासनकाल में निम्नलिखित में से किसके द्वारा कलकत्ता में एक चिड़ियाघर की स्थापना की गई थी, तो वो था बुकानन। या ऐसे पूछ सकता है कि बुकानन के द्वारा निम्नलिखित में से किस स्थान पर चिड़ियाघर की स्थापना की गई थी, तो वो किया गया था कलकत्ता में। तो ये चीज़ें ध्यान रखेंगे आप, ठीक है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि दो हज़ार इक्कीस वाले यूपी पीसीएस के उसमें पूछा था पेपर में विलियम्स को लेकर के पूछा था, बंगाल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना से लेकर के पूछा था। तो यहाँ पर आपसे ये भी पूछ सकता है कि कलकत्ता में एक चिड़ियाघर की स्थापना किसने की थी, तो ये आपका क्वेश्चन बन सकता है। और <clears throat> और जो वो था बंगाल एशियाटिक सोसाइटी सोसाइटी की स्थापना, बंगाल एशियाटिक सोसाइटी, इसकी स्थापना किसके द्वारा किया गया था? दो हज़ार इक्कीस प्री का ये क्वेश्चन है, इक्कीस या बाईस का थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हूँ, लेकिन है ये पीसीएस का ही क्वेश्चन, इतना मुझे पता है। ए, ये किया गया था विलियम जोन्स के द्वारा, विलियम जोन्स के द्वारा। और कब किया गया था? तो ये किया गया था आपका सत्रह सौ चौरासी में, सत्रह सौ चौरासी में। और इसमें ऑप्शन था जोनाथन डंकन था पहले नंबर पे, फिर विलियम जोन्स था। तो जोनाथन डंकन का भी ध्यान रखेंगे। तो जोनाथन डंकन द्वारा क्या किया था? जोनाथन जोनाथन था, जोनाथन डंकन, इनके द्वारा क्या किया गया था? सत्रह सौ इक्यासी में, इक्यासी में कलकत्ता में, कलकत्ता में मदरसे की स्थापना की गई थी, मदरसे की स्थापना। और वाराणसी में इन्होंने बनारस में, बनारस में संस्कृत विद्यालय की स्थापना की थी, संस्कृत विद्यालय की स्थापना की थी। और ये कब किया था इन्होंने? तो ये किया था सत्रह सौ इक्यानवे में। ध्यान रखेंगे सत्रह सौ इक्यासी में तो कलकत्ता में मदरसे की स्थापना किया इसने, और बनारस में इन्होंने संस्कृत संस्कृत विद्यालय की स्थापना की सत्रह सौ इक्यानवे में। और यहाँ पर एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो सत्रह सौ चौरासी में। तो यहाँ पर आपका क्रम से भी दे सकता है, क्योंकि ये चीज़ें ऐसे करके पूछ लेता है क्रम बताने का। तो सबसे पहले आपका यदि क्रम पूछेगा तो आएगा एक बार यहाँ पर जोनाथन डंकन का सबसे पहले एक पे लिखिएगा मदरसे का, दूसरे पे आपका आएगा एशियाटिक सोसाइटी का, एशियाटिक सोसाइटी का, और तीसरे पे आपका आएगा ये संस्कृत का, संस्कृत का। एक आध और दे सकता है आपका नीचे। तो जब ये तीनों सीक्वेंस आपको याद है तो आप आराम से अपना क्वेश्चन कर ले जाएंगे, तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये पूछ चुका है, हालांकि ये ईयर नहीं पूछा है, तो क्या पता ये भी आपसे पूछ ले, यहाँ से भी क्वेश्चन आपका बन सकता है और यहाँ से भी बन सकता है।
जो कलकत्ता अलीपुर चिड़ियाघर कहलाया। तो ये भी आपसे पूछ सकता है कि कलकत्ता अलीपुर चिड़ियाघर का निर्माण किसने किया था, स्थापना किसने करवाया था, तो वो करवाया था बुकानन ने। वे थोड़े समय के लिए वनस्पतिक उद्यान के प्रभारी भी रहे। तो देखिए यहाँ पर अब एक स्टेटमेंट बना देगा U P P C S, U P P C S नहीं U P S C. अब वो कैसे बनाएगा कि ये थोड़े समय के लिए वानस्पतिक उद्यान के प्रभारी रहे, ये एक चिकित्सक भी थे, लॉर्ड लॉर्ड वेलेजली के काल में शल्य चिकित्सा का काम करते थे। निम्नलिखित में से किसके बारे में कहा जा रहा है, तो आपको बताना है बुकानन के बारे में। तो यू पी एस सी में क्वेश्चन इस तरीके इस तरीके से बन सकता है और पी सी एस में आपका वन लाइनर क्वेश्चन बन सकता है। आगे बंगाल सरकार के अनुरोध पर उन्होंने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार क्षेत्र में आने वाली भूमि का विस्तृत सर्वेक्षण किया। अठारह सौ पंद्रह में वह बीमार हो गए और इंग्लैंड चले गए। अपनी माता की मृत्यु के पश्चात वे उनकी जायदाद के वारिस बने और उन्होंने उनके वंश के नाम हैमिल्टन को अपना लिया, इसीलिए उन्हें अक्सर बुकानन हैमिल्टन भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका। तो यहाँ से जो चीज़ें आपको बताई गई हैं थोड़ा सा बस ये चीज़ें ध्यान रखेंगे आप। इन्होंने सर्वेक्षण भी किया था, चिकित्सक भी रहे थे और फिर चिड़ियाघर का भी इन्होंने स्थापना किया था। अब यहाँ देखते हैं, शिकारियों, झूम खेती करने वालों, खाद्य बटोरने वालों, काठ कोयला बनाने वालों, रेशम के कीड़े पालने वालों के रूप में पहाड़ियाँ लोगों की जिंदगी इस प्रकार जंगल से घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई थी। तो जाहिर सी बात है, जब जंगल उनके आजीविका का स्रोत है तो उनसे जुड़े ही रहेंगे। वे इमली के पेड़ों के बीच बनी अपनी झोपड़ियों में रहते थे और आम के पेड़ों के छांव में आराम करते थे। वे पूरे प्रदेश को अपनी निजी भूमि मानते थे और यह भूमि उनकी पहचान और जीवन का आधार थी। वे बाहरी लोगों के प्रवेश का प्रतिरोध करते थे। उनके मुखिया लोग अपने समूह में एकता बनाए रखते थे, आपसी लड़ाई झगड़े निपटा देते थे और अन्य जनजातियों तथा मैदानी लोगों के साथ लड़ाई छिड़ने पर अपनी जनजाति का नेतृत्व करते थे। तो जाहिर सी बात है, जब जंगल से सब कुछ उनको मिल रहा है तो जंगल में अगर कोई आएगा तो तो विरोध करेंगे ही, बाहरी लोग अगर कोई आएंगे, क्योंकि वो उनको लगता था कि ये मेरी निजी भूमि है और यहाँ पर हमारे अलावा कोई और इसमें दखलंदाजी नहीं कर सकता। इन पहाड़ियों को अपना मूलाधार बनाकर पहाड़ियाँ लोग बराबर उन मैदानों पर आक्रमण करते रहते थे जहाँ किसान एक स्थान पर बसकर अपनी खेती बाड़ी किया करते थे। पहाड़ियों द्वारा ये आक्रमण ज़्यादातर अपने आप को विशेष रूप से अभाव या अकाल के वर्षों में जीवित रखने के लिए किए जाते थे। अब इन्होंने क्या कर दिया कि जब देखते थे कि लोग मतलब जो आ, पहाड़ी से सटा हुआ जो मैदान है वहाँ पर कई सारे लोग आकर के वहाँ पर झुग्गी झोपड़ी अपना बना करके कृषि कर रहे हैं। तो ये क्या करते थे, उन पर आक्रमण करते थे कि कहीं ऐसा ना हो कि जब जंगल के संसाधन खत्म हो तो हमें जीवित रहने के लिए कोई स्रोत ही ना मिले। इसलिए ये उनके आसपास के लोगों को भी ये क्या करते थे, हटाते थे, उन पर क्या करते थे, आक्रमण करते थे। ठीक है, यानी अपने शक्ति का प्रदर्शन करते थे, एक तरीके से अपने शक्ति का प्रदर्शन भी करते थे कि हम ताकतवर हैं, हमारे यहाँ आकर के हमारे निजी जगहों पर आप आकर के मत रहिए, आप आकर के यहाँ पर खेती मत कीजिए। साथ ही ये हमले मैदानों में बसे हुए समुदाय पर अपनी ताकत दिखलाने का भी एक तरीका था। इसके अलावा ऐसे आक्रमण बाहरी लोगों के साथ अपने राजनीतिक संबंध बनाने के लिए भी किए जाते थे। मैदानों में रहने वाले जमींदारों को अक्सर इन पहाड़ी मुखियाओं को नियमित रूप से खिराज देकर उनसे शांति खरीदनी पड़ती थी। अब देखिए यहाँ पर जो जमींदार है वो खिराज देकर, खिराज एक तरीके से टैक्स होगा जो नियमित रूप से वो देता था, खिराज देकर के उन्हें शांत करता था कि भाई हमारे भी जो लोग हैं जो जा रहे हैं आसपास खेती कर रहे हैं, उन्हें खेती करने दिया जाए, बाकी बदले में आप हमसे अपना ले लीजिए, खाते पीते रहिए। ठीक है, तो वही देता था। इसी प्रकार व्यापारी लोग भी इन पहाड़ियों द्वारा नियंत्रित रास्तों का इस्तेमाल करने की अनुमति प्राप्त करने हेतु उन्हें कुछ पथ उन्हें कुछ पथकर दिया करते थे। यानी जमींदार क्या देते थे, खिराज देते थे, और जो व्यापारी थे उसी से उसी रास्ते से होकर के जाते थे व्यापार करने के लिए। तो ये क्या करते थे, उन उनके काफिले पर भी ये हमले कर देते थे। तो इससे बचने के लिए उन्होंने क्या किया कि पथकर देना स्टार्ट कर दिया कि ठीक है आप पथकर लीजिए लेकिन हमें जाने दीजिए। जब ऐसा पथकर पहाड़ियाँ मुखियाओं को मिल जाता था तो वे व्यापारी की रक्षा करते थे और यह भी आश्वासन देते थे कि कोई भी उनके माल को नहीं लूटेगा। इस प्रकार कुछ ले देकर की गई शांति संधि अधिक लंबे समय तक नहीं चली। यह अठारहवीं शताब्दी के अंतिम दशकों में से उस समय भंग हो गई जब स्थिर खेती के लिए क्षेत्र की सीमाएं आक्रामक रीति से पूर्वी भारत में बढ़ाई जाने लगी। यानी अब इनमें इनके अंदर लोभ आ गया, जिनको इन्होंने परमिशन दिया था कि ठीक है आप एक काम कीजिए कि आप ये जो पहाड़ी है, पहाड़ी के आसपास के जो क्षेत्र हैं, ये मान लीजिए पहाड़ी है के आसपास के जो क्षेत्र हैं, तो आप एक काम कीजिए इतने में खेती कीजिए। लेकिन इन्होंने क्या किया, धीरे धीरे करके ये बढ़ाना स्टार्ट कर दिए। तो ये इन्होंने भी क्या किया कि बहुत ज़्यादा दिन तक संधि के माध्यम से इनसे मेल मिलाप करके नहीं रह पाए। अंग्रेज़ों ने जंगलों की कटाई सफाई के काम को प्रोत्साहित किया और जमींदारों तथा जोतदारों ने पड़ती भूमि को धान के खेतों में बदल दिया। अंग्रेज़ों के लिए स्थायी कृषि का विस्तार आवश्यक था क्योंकि उससे राजस्व के स्रोतों में वृद्धि हो सकती थी, क्योंकि इनके जो राजस्व का स्रोत था, इनके जो इनके जो आजीविका का स्रोत था वो क्या था, उत्पादन ही था। जब उत्पादन होगा तो व्यापार होगा, जब व्यापार होगा तो ज़्यादा टैक्स मिलेगा, और जब ज़्यादा टैक्स मिलेगा तो राजस्व में वृद्धि होगी, और जब राजस्व में वृद्धि होगी तो ब्रिटिशों को फ़ायदा होगा। ये अपना साम्राज्य विस्तार की नीति, सैन्य संगठन, फिर जो भी वेतन वगैरह अधिकारियों का, इससे क्या कर सकते हैं, ये पूर्ति कर सकते थे। फिर भारत के ही चीज़ों को भारत के ही पैसे से खरीद करके यूरोप भेजना, ये सब इनकी रणनीति थी। तो ये हम आगे देखेंगे। निर्यात के लिए फसल पैदा हो सकती थी और एक स्थायी सुव्यवस्थित समाज की स्थापना हो सकती थी। वे जंगलों को उजाड़ मानते थे और वनवासियों को अब असभ्य, बर्बर, उपद्रवी और क्रूर समझते थे। तो ये एक बार स्टेटमेंट पूछा भी है कि वनवासियों को अब अब असभ्य, बर्बर, उपद्रवी और क्रूर निम्नलिखित में से कौन समझता था? तो ये ब्रिटिश वाले समझते थे, जिस पर शासन करना उनके लिए कठिन था। इसीलिए उन्होंने यही महसूस किया कि जंगलों का सफाया करके वहां स्थायी कृषि स्थापित करनी होगी और जंगली लोगों को पालतू व सभ्य बनाना होगा, उनसे शिकार का काम छुड़वाना होगा और खेती का धंधा अपनाने के लिए उन्हें राजी करना होगा। ज्यों-ज्यों स्थायी कृषि का विस्तार होता गया, जंगलों तथा चारागाहों का क्षेत्र संकुचित होता गया। अब इससे क्या हुआ, अभी जो पशु वगैरह को रखते थे, देखिए ये भी क्षेत्र संकुचित हो गया। तो ये पशुओं पर, फिर जंगली संसाधनों पर, इन्हीं पर निर्भर रहते थे। तो चारागाह भी कम हो रहे हैं, तो पशु जीवित नहीं रह सकते। फिर जंगलों को साफ किया जा रहा है कृषि भूमि के लिए, इनके जंगली संसाधन भी जा रहे हैं, तो ये क्या करेंगे, विद्रोह नहीं करेंगे तो। इससे पहाड़ी लोगों तथा स्थायी खेतिहरों के बीच झगड़ा तेज हो गया। पहाड़ी लोग पहले से अधिक नियमित रूप से बसे हुए गांवों पर हमले बोलने लगे और ग्रामवासियों से अनाज और पशु छीन झपट कर ले जाने लगे। औपनिवेशिक अधिकारियों ने उत्तेजित होकर इन पहाड़ियों पर काबू की भरसक कोशिश की, परंतु उनके लिए ऐसा करना आसान नहीं था। सत्रह सौ सत्तर के दशक में ब्रिटिश अधिकारियों ने इन पहाड़ियों को निर्मूल कर देने की क्रूर नीति अपना ली और उनका शिकार और संहार करने लगे। तदुपरांत सत्रह सौ अस्सी के दशक में भागलपुर के कलेक्टर ऑगस्टस क्लीवलैंड क्लीवलैंड ने शांति स्थापना की नीति प्रस्तावित की, जिसके अनुसार पहाड़ियां मुखियाओं को एक वार्षिक भत्ता दिया जाना था और बदले में उन्हें अपने आदमियों का चाल चलन ठीक रखने की जिम्मेदारी लेनी थी। उनसे ये भी आशा की गई कि वे अपनी बस्तियों में व्यवस्था बनाए रखेंगे और अपने लोगों को अनुशासन में रखेंगे। लेकिन बहुत से पहाड़ियां मुखियाओं ने भत्ता लेने से मना कर दिया। जिन्होंने इसे स्वीकार किया उनमें से अधिकांश अपने समुदाय में अपनी सत्ता खो बैठे। औपनिवेशिक सरकार के वेतनभोगी बन जाने से उन्हें अधीनस्थ कर्मचारी या वैतनिक मुखिया माना जाने लगा। यानी इन्होंने इसका विरोध किया, इन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। इससे पता चलता है कि इनमें कितनी एकता थी। आप यहाँ पर देख सक देख सकते हैं कि जिन मुखियाओं ने ये जो एक तरीके से कह सकते जो प्रस्ताव था अंग्रेजों का वो स्वीकार किया, उस मुखिया को इन्होंने छोड़ दिया। ठीक है, ये मानते ही नहीं थे उसको।
जब शांति स्थापना के लिए अभियान चल रहे थे तभी पहाड़ियाँ लोगों अपने आप को शत्रुतापूर्ण सैन्य बलों से बचाने के लिए और बाहरी लोगों से लड़ाई चालू रखने के लिए पहाड़ों के भीतरी भागों में चले गए। अब वो पहाड़ी इलाकों में रहते थे, उनको पता था कि कहाँ से हम सुरक्षा कहाँ हम सुरक्षित रह सकते हैं। इसीलिए जब अठारह सौ दस से ग्यारह की सदियों में बुकानन ने सर्दियों में बुकानन ने इस क्षेत्र की यात्रा की थी तो वह यह स्वाभाविक ही था कि पहाड़ियाँ लोग बुकानन को संदेह और अविश्वास की दृष्टि से देखते थे। तो जो बुकानन ने कहा था वो गलत नहीं कहा था, बुकानन ने ठीक कहा था कि संदेह की दृष्टि से देखते थे। अब जाहिर सी बात है कि जब इन पर इतना अत्याचार किया जा रहा है, हिंसात्मक गतिविधियां अपनाई जा रही हैं कि इनको एक काम करते क्रूरता से इनका दमन किया जा रहा है कि किसी तरीके से इन, इनका सफाया हो, हमला रुके और हमारा जो कृषि क्षेत्र का विस्तार है वो बढ़ता जाए। तो जब कोई भी आता था तो ये अंग्रेजी समझेंगे, इसलिए वो संदेह की दृष्टि से देखते थे। तो इसकी जो पृष्ठभूमि थी वो आप देख सकते हैं कि संदेह की दृष्टि से देखने वाली पृष्ठभूमि यहाँ पूरी आपकी बता दी गई है। शांति स्थापना के अभियानों के अनुभव और क्रूरतापूर्ण दमन की यादों के कारण उनके मन में यह धारणा बन गई थी कि उनके इलाके में ब्रिटिश लोगों की घुसपैठ का क्या असर होने वाला है। उन्हें ऐसा प्रतीत होता था कि प्रत्येक गोरा आदमी एक ऐसे एक ऐसी शक्ति का प्रतिनिधित्व कर रहा है जो उनसे उनके जंगल और जमीन छीन छीन कर उनकी जीवन शैली और जीवित रहने के साधनों को नष्ट करने पर उतारू है। तो यही था उनका ये डर था कि हमारा जो यहाँ पर जो हमारा आजीविका चल रही है उसको ये लोग छीन लेंगे। वस्तुतः इन्हीं दिनों उन्हें एक नए खतरे की सूचनाएं मिलने लगी थी और वह था संथाल लोगों का आगमन। अभी ये तो अंग्रेज तो थे ही, अब संथाल भी आ गए। संथाल लोग वहाँ के जंगलों का सफाया करते हुए, इमारती लकड़ी को काटते हुए, जमीन जोतते हुए और चावल तथा कपास उगाते हुए उस इलाके में बड़ी संख्या में घुस चले आ रहे थे। चूँकि संथाल बासिंदों ने निचली पहाड़ियों पर अपना कब्जा जमा लिया था, इसीलिए पहाड़ियों को राजमहल की पहाड़ियों में और भीतर की ओर पीछे हटना पड़ा। यानी अब ये लोग क्या कहते थे कि जो निचला भाग था पहाड़ी का, अब वहाँ पर संथाल आ गए थे, इसलिए इन बेचारों को क्या हुआ कि और ही ज़्यादा अंदर की तरफ खिसकना पड़ा। पहाड़ियाँ लोग अपनी झूम खेती के लिए कुदाल का प्रयोग करते थे, इसीलिए यही इसीलिए यदि कुदाल को पहाड़ियाँ जीवन का प्रतीक माना जाए तो हल को नए बासिंदों संथालों की शक्ति का प्रतिनिधित्व मानना होगा। यानी देखिए यहाँ पर दो चीज़ें हैं। कुदाल किसका प्रतिनिधित्व करता है? कुदाल करता है पहाड़ियों का प्रतिनिधित्व, और जो हल है वो किसका प्रतिनिधित्व करता है? ये करता है आपका संथालों का।
हल और कुदाल के बीच की यह लड़ाई बहुत लंबी चली। संथाल अगुआ बासिंदे। सन अठारह सौ दस के अंत में बुकानन ने गंजूरिया पहाड़, जो कि राजमहल श्रृंखलाओं का एक भाग था, को पार किया और आगे की चट्टानी प्रदेश के बीच में निकलकर वह एक गांव में पहुंच गया। वैसे तो यह एक पुराना गांव था, पर उसके आसपास की ज़मीन खेती करने के लिए अभी अभी साफ की गई थी। वहां के भूदृश्य को देखकर उसे पता चला कि मानव श्रम के समुचित प्रयोग से उस क्षेत्र की तो काया ही पलट गई है। उसने लिखा, गंजूरिया में अभी अभी काफ़ी जुताई की गई है, जिससे यह पता चलता है कि इसे कितने शानदार इलाके में बदला जा सकता है। मैं सोचता हूँ इसकी सुंदरता और समृद्धि विश्व के किसी भी क्षेत्र जैसे विकसित की जा सकती है। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे, ये किसके द्वारा कहा गया था। यहाँ की ज़मीन अलबत्ता चट्टानी है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और बुकानन ने उतनी बढ़िया तंबाकू और सरसों और कहीं नहीं देखी। पूछने पर उसे पता चला कि वहाँ संथालों ने कृषि क्षेत्र की सीमाएं काफ़ी बढ़ा ली है। यानी ये जो देख रहा था कि अभी अभी ये जो काफ़ी ज़मीनों को जुताई की गई है वो किसने किया था, संथालों ने किया था। इसका मतलब कि संथाल काफ़ी आगे बढ़ चुके थे। वे इस इलाके में अठारह सौ के आसपास आए थे। उन्होंने वहाँ रहने वाले पहाड़ी लोगों को नीचे के ढालों पर भगा दिया, जंगलों का सफाया किया और फिर वहाँ बस गए। संथाल लोग राजमहल की पहाड़ियों में कैसे पहुंचे? संथाल सत्रह सौ अस्सी के दशक के आसपास बंगाल में आने लगे थे। जमींदार लोग खेती के लिए नई भूमि तैयार करने और खेती का विस्तार करने के लिए उन्हें भाड़े पर रखते थे और ब्रिटिश अधिकारियों ने उन्हें जंगल महलों में बसाने का काम करना स्टार्ट कर दिया था। ठीक है, निमंत्रण दिया कि आप एक काम कीजिए, वहाँ पर जाइए, सफाया कीजिए। देख सकते हैं जो जो बना हुआ है ये संथालों का आवास है, हालांकि इसमें बहुत साफ नहीं है और ये सब खेती है, ये सब भूमि है जहाँ पर ये खेती कर रहे थे। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि ये क्या करते थे कि जो ज़मींदार थे उनको भाड़े पर रखते थे। अब भाई सबको उस टाइम पर ज़रूरत होगी अपना आजीविका चलाने का, तो कहीं ना कहीं स्रोत ढूंढना ही था। तो उन्होंने संथालों को पकड़ा और यही संथाल आगे जाकर के विद्रोह करेंगे। अभी देखिएगा, आप आगे पढ़ेंगे इसको। तो जमींदार इनको लेकर के आए, भाड़े पर रखा और फिर यहाँ पर अंग्रेज अधिकारियों ने भी इन्हें वहाँ बसने के लिए निमंत्रित किया। जब ब्रिटिश लोग पहाड़ियों को अपने बस में करने स्थायी कृषि के लिए एक स्थान पर बसने बसाने में असफल रहे तो उनका ध्यान संथालों की ओर गया। यानी पहाड़ियों से जब उन्होंने बोला कि आपको हम ये स्थायी तो दे रहे हैं, टैक्स वगैरह जो है वो दे रहे हैं, हम आपको भत्ता भी दे रहे हैं, आप बस एक काम कीजिए कि यहाँ पर बसिए और हमारे लिए काम कीजिए। लेकिन इन्होंने क्या किया, मना कर दिया, क्योंकि ये उसको अपनी निजी भूमि समझते थे। तो इन्होंने क्या किया कि जब इनको लगा कि अब ये पहाड़ी जो है वो हमारा बात नहीं मानेंगे, तब इन्होंने संथालों की ओर अपना ध्यान दिया और संथालों को ला करके यहाँ पर बसाना स्टार्ट किया।
पहाड़िया लोग जंगल काटने के लिए हल को हाथ लगाने को तैयार नहीं थे और अब भी उपद्रवी व्यवहार करते थे, जबकि इसके विपरीत संथाल आदर्श बासिंदे प्रतीत हुए, क्योंकि उन्हें जंगलों का सफाया करने में कोई हिचक नहीं थी और वे भूमि को पूरी ताकत लगाकर जोतते थे। संथालों को जमीनें देकर राजमहल की तलहटी में बसने के लिए तैयार कर लिया गया था। अठारह सौ बत्तीस तक जमीन के एक काफ़ी बड़े इलाके को दामिन कोह के रूप में सीमांकित कर दिया गया। तो दामिन कोह किसका भाग है? ये राजमहल की पहाड़ियों का ये भाग है। तो ये पूछा है आपसे क्वेश्चन। इसे संथालों की भूमि घोषित कर दिया गया था। तो संथालों की भूमि किसे घोषित किया गया था? तो दामिनी कोह को। तो ये भी ध्यान रखेंगे। उन्हें इस इलाके के भीतर रहना था, हल चलाकर खेती करनी थी और स्थायी किसान बनना था। संथालों को दी जाने वाली भूमि के अनुदान पत्र में यह शर्त थी कि उनको दी गई भूमि के कम से कम दसवें भाग को साफ करके पहले दस वर्षों के भीतर जोतना था। इस पूरे क्षेत्र का सर्वेक्षण करके उनका नक्शा तैयार किया गया। इसके चारों ओर खंभे गाड़कर, यानी कुछ नहीं, जो एक वो होती है, एक तरीके से कह सकते हैं कि वैज्ञानिक तकनीकों का यूज किया गया इसमें कि कैसे कहाँ पर कितनी माप करनी है, कहाँ पर क्या करना है, मतलब पूरे अच्छे तरीके से सर्वेक्षण किया गया था उस क्षेत्र का जहाँ पर इनको कृषि करवानी थी। दामिनी कोह के सीमांकन के बाद संथालों की बस्तियां बड़ी तेजी से बढ़ीं। संथालों की गाँव गा, गाँवों की संख्या जो अठारह सौ अड़तीस में चालीस थी, तेजी से बढ़कर अठारह सौ इक्यावन तक एक हज़ार चार सौ तिहत्तर तक पहुंच गई। इसी अवधि में संथालों की जनसंख्या, तो ये सब आपको ध्यान नहीं रखना है। उन्नीसवीं शताब्दी के संथाल गीतों और मिथकों में उनकी यात्रा के लंबे इतिहास का बार बार उल्लेख किया गया है। उनमें कहा गया है कि उसमें उनमें कहा गया है कि संथाल लोग अपने लिए बसने योग्य स्थान की खोज में बराबर बिना थके चलते रहते थे। अब यहाँ दामिनी कोह में आकर मानो उनकी इस यात्रा को पूर्ण विराम लग गया। यानी ये भी कहीं ना कहीं अपना जगह खोजते थे और इसी चीज़ का फ़ायदा जमींदारों और अंग्रेज़ों ने उठा लिया, इन्हें बसा दिया और ये बस गए। इसलिए ये जी जान से मेहनत करते थे वहाँ पे। जब संथाल राजमहल की पहाड़ियों पर बसे तो पहले पहाड़ियाँ लोगों ने इसका प्रतिरोध किया, पर अंततोगत्वा वे इस वे इन पहाड़ियों में भीतर की ओर चले जाने के लिए मजबूर कर दिए गए। उन्हें निचली पहाड़ियों तथा घाटियों में नीचे की ओर, तो ये कुछ नहीं है, बस ऐसे पढ़ लीजिएगा इसको। अब यहाँ देखिएगा, अब इनका विद्रोह का जो पृष्ठभूमि है वो तैयार होगा कैसे, ये तो ऐसे ही पढ़ लीजिएगा। किंतु संथालों ने भी जल्दी ही समझ लिया कि उन्होंने जिस भूमि पर खेती करनी शुरू की थी वह उनके हाथों से निकलती जा रही है। संथालों ने जिस जमीन को साफ करके खेती शुरू की थी उस पर सरकार भारी कर लगा रही थी। साहूकार, जो ये दीकू जो बाहरी लोग ये मानते थे कि ये बाहरी हैं, लोग बहुत ऊंची दर पर ब्याज लगा रहे थे और कर्ज अदा न किए जाने के सूरत में ज़मीन पर ही कब्जा कर रहे थे। यानी ये बेचारे एक तो बसे, इन्होंने जी जान लगा करके खेती की, और जब उपज होता था तो ये क्या करते थे कि अब भाई इन्हें भी तो ज़रूरत है ना, ये भी तो खाने पीने के लिए अपने सामान रखेंगे। तो इन्होंने क्या किया कि एक तो पहले तो सरकार ने टैक्स लगा दिया कि इतना टैक्स आपको देना, उसके बाद से जो बचेगा वो आपका है। उसके बाद साहूकार आए, अब साहूकार भी कुछ ज़्यादा ही ब्याज लगा दिए। ये जो मान लीजिए कि ये कर्ज वगैरह जो लेकर के खेती करते होंगे उस पर ज़्यादा ब्याज इन्होंने लगा दिया, तो इससे कहीं ना कहीं इनमें विद्रोह की भावना उत्पन्न हो गई। अठारह सौ पचास के दशक तक संथाल लोग ये महसूस करने लगे थे कि अपने लिए एक आदर्श संसार का निर्माण करने के लिए जहां उनका अपना शासन हो, जमींदारों, साहूकारों और औपनिवेशिक राज के के विरुद्ध विद्रोह करने का समय आ गया है। अब ये अच्छे तरीके से समझ चुके थे कि हम यहाँ पर जहाँ बसे हैं, एक तो साहूकार का ब्याज ना चुकाने के वजह से साहूकार ज़मीन पर ही अपना कब्जा कर लेता था, ठीक है, और वहाँ ना देने के बाद से वो वो भी प्रताड़ित करते थे ब्रिटिश भी। तो ये देखिए सिद्धू माझी संथाल विद्रोह का नेता, तो ये पूछा गया आपसे क्वेश्चन कि संथाल विद्रोह का नेता कि कौन था, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, तो ये किया था आपका ये ये bpsc और ukpcs दोनों में पूछा है। तो ये थे सिद्धू मांझी। सिद्धू कानू भी आता है, ध्यान रखेंगे कानू भी। ये देखिए संथाल ब्रिटिश राज के सिपाहियों से युद्ध करते हुए फरवरी अठारह सौ छप्पन के ये एक वो बना करके आपको बताया गया है, तो इसमें कुछ है नहीं, इसे बस देख लीजिए। जहाँ देखिए कितना अत्याचार करते थे, ये आग लगा देते थे, पकड़ लेते थे, क्रूरतापूर्वक दमन करते थे, ये सब बताया गया है इसके बारे में। अठारह सौ पचपन छप्पन के संथाल विद्रोह के बाद संथाल परगने का निर्माण कर दिया गया। तो ये भी पूछा गया डेट आपसे, ये bpsc में पूछा गया है कि संथाल विद्रोह कब हुआ था, जिसके लिए पचपन सौ वर्ग मील का क्षेत्र भागलपुर और बीर बीरभूम जिलों में से लिया गया। औपनिवेशिक राज को आशा थी कि संथालों के लिए नया परगना बनाने और उस उसमें कुछ विशेष कानून लागू करने से संथाल लोग संतुष्ट हो जाएंगे। तो अभी हम यहीं तक रहने देते हैं, ठीक है। यहाँ से काफ़ी चीज़ें हैं जो समझने वाली हैं, तो इसे हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो आप सभी को हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।